नमश्वार दोस्तों रोजना राश्वी फल दखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश कर दें तक दोस्तों आपकी राश्वी फल के बारे में शबसे पहले दोस्तों जिनका भी इसमें बर्तिटे है या फिर एनिवर्सरी है आप शवी कोम नहीं तो आई दोस्तों इसे के शाथ बात करते हैं याश्व में गराओं के सिद्धी केशी होंगी क्या क्या यूग बनेंगे और इन शबीक अश्र आपकी राश्य पर क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर याश्व में आपको सावधन नहोंगा और आगर कौन-कौन से क कारी आपके लिए भाग इशल होंगे दोस्तों याश्व में आपका लब लाइब स्वास्त करियर और धन के सिद्धी केश रहेंगी साथे दोस्तों वीडियो के मद में आप शबी के लिए बहुत अच्छे बिजार दे गए हैं जिनिया आप जरूर देखिएगा आपको दोस्तों यकीन और दुआ नजर नहीं आते मगर नामुम्किन को मुम्किन मरा देते हैं दोस्तों नसीयते हैं और दुआएं कभी नहीं बदलती परंतु देने वाली लोग और उसकी जो तरीके बदल जाते हैं दुनिया में सबसे अच्छी दो ही जगा है या तो किसी के दिल में या फिर किसी के दुआओं में दोस्तों आशू नो होते तो आँख इतनी खुशुरत नो होती दर्द नो होता तो खुशियों की किम्मत नो होती पूरी करता रभ यूं सब की मुरादें तो इबादत की कभी जरुत नो होती दोस्तों प्राथना इश्वर में कोई परवर्तन नहीं लाती या तो उस व्यक्ति को परवर्तित करती है जो सच्चे दिल से प्राथना करता है दोस्तों ये भी एक दुआ है खुदा शे किसी का दिलना टुटे मेरी वज़शी एक खुदा कर दे कुछ एसी इनायत मुझ पे कि खुशियां ही मिले सब को मेरी वज़शी तो चलिए इससे की साथ बात करते हैं आज की राश्यवल की देनी राश्यवल दोस्तों ये श में गरह स्तेदिया अनुकुल है आप अपने कारियों को भेहतरिन तरीके से प्रारूप देने में सक्चम रहेंगे किसी नईदी की व्यक्ति से मुलाकात होगी और महत्पंग मुद्दे पर भी ये श में वीचार बिमस होने वाले हैं दोस्तों धार्मिक शंस्ता में भी शिवा शमंदी कारियों में उचित आपका शमय वहत्तित होगा इसको प्रांदी दोस्तों ये शमय अगर आपकी शावधानी को लेकर बात करें तो ये शमय किसी भी सरकारी कारी को लप्रवाई के वज़ाशी अधुरा ना छोड़े क्योंकि किसे तरह की पैनल्टी लग सकती है पैत्रिक शमन्दी मामले अभी और अधिक उलजने की अशंका लग रही है इसको पांद दोस्तों ये शमय में बताते हैं कि आपके लिए शमय होगे दोस्तों घर या फिर कोई बड़ी वस्तु खरिदने के रिए ये शमय आपके ल वक्ति के शाथ आपके शमन्द भी बहुत मजबूत रहेंगे इसको प्रांद दोस्तों आपको बता दें ये शमय आपके लिए शमय होगे दोस्तों ये शमय भागी और प्रस्तितियां आपके लिए भैत्रिन शमय का निर्मान भी कर रहे हैं दोस्तों समाजिक तदा और वि श्मंदी खरीग प्रोक्त के कारियों में भी बहुत अधिक शावधनी रखने की जर्रत होंगी क्योंकि दोस्तों अभी इन कारियों के लिए जो प्रस्यति है अनुकुल नहीं है दोस्तों अनामश्य खर्चे भी आपके शामने यसमें आ सकते हैं अगर विदेश श्मंदी सब्सक्राइब बार दोनों से सहायता मिलने वाली है डोस्तों आपके लिए मांश्यक स्वास को किकरना अधिक आएउश्य होंगे.." जिन बातों में आपको यस नहीं बातों के बारे में किसी के साथ जो है अधिक चर्चार ना करें। क्योंकि दोस्तों लोगों के साथ चरच होंगे आपको बता दें कि दिन कुछ मिला जुला परवाव भी आपके लिए ला रहा है किसी संपर के दोवरा महत्म और समाचार भी आपको प्राब्त हो सकता है जो कि आपके भुष्ष के लिए बहुत ती लाब दायक शावित होंगी दोस्तों यश में आपकी आर्थिक दिती भी कापे हद तक बहतर रहने वाली है शादी दोस्तों दोपर बात जो प्रस्तियां होंगी आपके लिए कुछ पर्तिकुल वातारन भी बना सकती है जिन कारण शे कोई मुशिबत जो है आपके शामने खड़ी हो सकती है और दोस्तों आपको दा दें कि काम के दवाब के चलते आप खुद को फंशा हुआ भी यश में महसुस करेंगे विद्यार्थी वर्ग को अपने प्रतियोगता परिशाओ के वत्यारी के लिए जो अधिक यश में महनत करने की भी जरुत होंगी तो दोस्तों आप जरूर यश में अपने ध्यान को पड़ाई के प्रति फोकस करें या आपके भविश के लिए बहतर होंगे और भविश में आपके उजवाला सपनों को आप शकार कर सकते हैं इसको प्रहां दोस्तों यश में आपके लिए तोड़ा सा चिंता और तनाव का प्रभाव बनाएगा क्य इसको प्रांदी दोस्तों यह श में आपके लिए श में होंगे आपको बता दें कि अचाना की किसी महत्पून वेक्ति से मुलाकात भी आपकी होगी तथा उनके मारदशन से कई मुश्कुलों का भी निवारन होगा दोस्तों रूची पूर्ण तो था ज्ञान वर्तक शाहि उनके श्वास को लेकर उदास आपका मन थोड़ा सा रह शकता है दिखावे के चकर में दोस्तों कर्ज लेने से बचें क्योंकि दोस्तों अगर आप उनको दिखावे के चिकर में कोई रुपिया पिशाद देते हैं तो दोस्तों आपको अपनी बजट का विएश्मी ध्यान रखना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर आपके उपर कर्ज का पोच बढ़ेगा तो भवश को लेकर आपकी जोश्ततियां हैं गडबर होंगी और आपके आर्थिक देश्मी और भी तंगी को और जाएंगी तो दोस्तों इंसे बचें और दिखावे की प्रवर्तिश येस मे आपको बता दें कि दोस्तों किशी मित्र दोवरा आपको मारदस्टन येस में मिल सकता है जिसके वज़े से आपसे जुड़ी बातों को देखने का नया नजरिया भी आपको प्राप्त होगा अध्यात्मों में आप जो है आपकी खास सुर्यस में रूची रहने वाली है तो दोस्तों आपके वईशाय के लिए जियो समय होंगे आपके लिए केरियर से जुड़े समस्याएं काफी हद तक येश में खत्म हो सकती है आप अपनी वईवार कुछलता से नकातमक प्रिस्तियां पर वियश में काबू पा लेंगे दोस्तों आपको बता दें कि येश में न है जिसे आपको बड़े ओडर भी येश में प्राप्त होंगे प्रतु दोस्तों काम को शमय पर पूरा करना आपके काबलियत पर निर्वर करता है इसले दोस्तों येश में काम पर अपना ध्यान को केंदेद रखें शरकारी शुवारत वेक्तियों पर भी कोई महत्पुन ज है जिमेदारियों को आप येश में निवावी पाएंगे और अच्छी सफलता को है आप अर्षित कर पाएंगे इसको प्रापतों से आपको बता दें आपके केरेश की लिए जम्होंगे दोस्तों आयात निर्या शुमंदी कारियोग में किशी तरह का नुक्षान होने की ब्याशंका बन रही है यश्मे उचित सावधानी बरतना आपके लिए आख्षो होंगे इसे दोस्तों अपने किशीवी कारे में घर के अनुववी वापिर वरिश वेक्तियों की सला अवशले उनकी सला आपके लिए यश्मे फायदमन साबित होने वाली है इसको प्रांदोस्तों यश्मे आपके केरेर के लिए जिसमे होंगे आपको बता दें कि वैवशाई में आपके दोरा किये गए नए परियोग जो है फायदमन साबित होंगे आपको जो है अपने काम के प्रती मेहनत के बेहतरिन रिजालिव यश्म मिलने वाले है नोकरी पैसा जो भी लोग है अपने जो है अप्शियल दास्तावेजों को बहुत अधिक शमाल कर रखें यह आपके भष के लिए और आपके केरेर के लिए बहुत ही महत पुर होंगे इसको प्रांदोस्तों यश्मे आपकी लव लाइप के लिए बात करें इसको प्रांदोस्तों यश्मे आपके लव लाइप के लिए पती पत्री के शमाल्दों में मदुर्टा पतो बनी डेएगी प्रद्व किशी मित्र की वज़ेशे घर में कुछ नकार्तम वातारण भी बन सकता है तो दोस्तों इन बात का भी आप ध्यान में रखें इसको प्रांदोस्तों यश्मे यजो समय होंगे आपके लव लाइप के लिए आपको बता दें कि घर में उचित शमय ना दे पाना इनकी वज़़े जिवन शात्ती की नराजगी भी आपको शेहन करनी पर सकती है शमंदों को ठीक करने के लिए उन्हें कुछ उपार दें तथा मनरजन शमंदी प्रोग्रेम भी आप अवश्म बनाए इसको प्रांद दोस्तों यश्मे आपके लव लाइप के लिए समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें कि यश्मे बच्चों की किसी समस्या को लेकर चिंता रहे सकती है बैतर होगा कि आपसे सूल बुज़र समस्या का हल निकाले इसको प्रांद दोस्तों यश्मे अगर आपकी स्वास्त यानि शेहत को लेकर बात करें तो दोस्थों ये शमी अत्यधिक काम के वज़ए स्रवाइकल या फिर गर्दन में दर्द जैसे समस्यार है कि वयाम में कुछ शमय वईतित करें ये आपके श्वास के लिए बहतर होने वाले हैं इसको प्रांदोस्तों आयश्मे बता दें आपके श्वास के लिए जिसम्होंगे याश्मे बलट प्रिष्टा तथा डाइपिटी शमंदी जो भी लोग हैं वो आपनी जान जरूर करवाएं योगा वार्पिल वयाम में भी अपने दिंचरिया को शामिल करें ये आपके श्व स्वास के लिए जुष्वोंगे आपको बता दें कि शाम तक श्वास होगा परहं को ऑच्थ्रिया को फ्रुक बेसे रखना आपके अवर्श्व बहरोंगे तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान दें हमका भाग्यशर लेगा क्रीम और भाग्शाली अंक रहेगा चार